हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे transformer protection के बारे में। ये transformer protection का सेकेंड पार्ट है। इससे पहले वाला पार्ट में हमने बताया था आपको transformer protection क्या होता है और हम इसको क्यों यूज़ करते हैं, उसके साथ साथ जो transformer का कैटेगरी है उसके बारे में बताया था। अगर आपने उस वीडियो को देखा नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से देख लीजिए। फ्रेंड्स, जो transformer का प्रोटेक्शन के लिए हम छः टाइप्स ऑफ प्रोटेक्शन यूज़ करते हैं, उसमें से एक होता है ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन, दो होता है ओवर करंट प्रोटेक्शन, तीन होता है Differential Protection of transformer, चार होता है Earth Fault Protection, पाँच होता है बॉजल Relay प्रोटेक्शन, छः होता है ओवर फ्लक्स प्रोटेक्शन। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन के बारे में, ठीक है। तो ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन क्या होता है फ्रेंड्स? जो ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन ये होता है, जो transformer के अंदर जो वाइंडिंग रहता है और उसका जो ऑयल रहता है उसके अंदर जो हीट जनरेट है, उस हीट के वजह से जो हमारा transformer का लाइफ साइकिल कम हो जाता है, उससे transformer को प्रोटेक्शन देने के लिए जो प्रोटेक्शन को हम यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं हमारा over heating protection. Mainly transformer का अंदर दो रीजन के लिए हमारा हीट प्रोड्यूस होता है, एक होता है हमारा ओवरलोड के लिए और दूसरा होता है हमारा शॉर्ट सर्किट के लिए। जो हमारा transformer रहता है उसमें अगर ओवरलोड होगा वो बहुत ही कम समय के लिए उसको मेंटेन कर सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा होगा तो क्या होगा, वो transformer के अंदर जो इसका इंसुलेशन रहता है उसको डैमेज कर सकता है, जिसके वजह से जो transformer का लाइफ साइकिल होता है उसको कम हो जाएगा। तो transformer के अंदर हीट जनरेट कैसे होता है? अब सबको पता है कि जो transformer होता है वो एक्चुअली एक स्टैटिक डिवाइस होता है और इसके अंदर कोई भी मूवेबल पार्ट नहीं होता है। ये actually Faraday's laws of electromagnetic induction में काम करता है, जिसका Mutual induction प्रोसेस में। Mutual induction में क्या होता है, अगर transformer में आपको पता है कि दो वाइंडिंग रहता है, एक प्राइमरी एक सेकेंडरी। जो प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में कोई कनेक्शन और कोई मूवेबल पार्ट नहीं रहता है। तो कैसे होता है, जब हम transformer का प्राइमरी वाइंडिंग को सप्लाई देते हैं तो हमको पहले से पता है कि किसी भी कंडक्टर अंदर हम अगर सप्लाई, इलेक्ट्रिक सप्लाई फ्लो करेंगे तो उसका आसपास क्या करेगा, मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा। उसी हिसाब से जब हम transformer का प्राइमरी वाइंडिंग में सप्लाई देते हैं और एसी सप्लाई, तो ये क्या करता है, वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। जो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, एक्चुअली कट होता है हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग से। सेकेंडरी वाइंडिंग से जब कट होता है, हमको पहले से ही पता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड अगर किसी भी कंडक्टर के साथ कट होता है तो वहाँ पर ईएमएफ क्रिएट होता है, और ईएमएफ जो क्रिएट होता है वो लोड के लिए यूज़ किया जाता है, जो हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग में एक ईएमएफ क्रिएट करता है। तो आपको बता दूँ कि जो transformer वाइंडिंग होता है वो एक्चुअली एक आयरन कोर का ऊपर बना होता है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है वो एक्चुअली transformer एसी में होता है। तो ये क्या होता है ना, एक बार पॉजिटिव हाफ साइकिल एंड एक बार नेगेटिव हाफ साइकिल में सप्लाई फ्लो करता है। इसका मतलब वो जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है एक बार फॉरवर्ड डायरेक्शन में होता है और एक बार रिवर्स डायरेक्शन में होता है। इसी वजह से क्या होता है, जो हमारा कोर रहता है transformer कोर, उसके अंदर जो एटम रहता है वो ऑटोमेटिकली जब अपना direction positive half cycle and negative half cycle में चेंज करता रहता है कंटिन्यूसली। इसी वजह से वहाँ पर अगर ओवरलोड होगा तो ये क्या करना, इस डायरेक्शन जो चेंज होता है ये कंटिन्यूसली ज़्यादा हो जाता है और वहाँ पर क्या होता है ना, हमारा हीट जनरेट होता है। जो हीट जनरेट है उस हीट से transformer को प्रोटेक्शन देने के लिए ही हमारा ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन यूज़ करते हैं।
तो Overheatingprotection के लिए हम लोग मेनली क्या करते हैं, बहुत सारे transformer में क्या होता है, ऑयल रहता है। जो ऑयल रहता है transformer, उसका दो दो काम होता है। वो क्या होता है ना, पहला होता है वो transformer का जो वाइंडिंग होता है उसको इंसुलेशन प्रोवाइड करता है। उसके साथ साथ वो जो transformer वाइंडिंग का अंदर जो भी हीट प्रोड्यूस होता है उसको कूल करने के लिए एक कूलिंग पर्पज़ की तरह इसको यूज़ किया जाता है। जो transformer होता है उसका अंदर जो ओवर हीटिंग रहता है उसको मेजरिंग करने के लिए हम एक डिवाइस को यूज़ करते हैं। जो डिवाइस में हमारा क्या था, एक थर्मामीटर रहता है, उसके साथ साथ एक, एक थर्मामीटर कंट्रोल, जो हमारा टेम्परेचर कंट्रोल बॉक्स होता है वो रहता है। तो जो थर्मामीटर रहता है वो तो ऑयल के अंदर रहता है, और जो थर्मामीटर जो कंट्रोल बॉक्स रहता है वो हमारा transformer का टॉप में रहता है। जैसे कि अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो थर्मामीटर जो कंट्रोलर बॉक्स है, यहाँ पर देख रहे हैं दो नीडल है, एक रेड कलर का है, एक ब्लैक कलर का है। ठीक है, जो रेड कलर होता है वो एक्चुअली मैक्सिमम टेम्परेचर इंडिकेट करता है, और जो ब्लैक कलर है वो एक्चुअली transformer का एक्चुअली टेम्परेचर कितना होता है उसको इंडिकेट करता है। अगर ये ब्लैक कलर का जो नीडल है वो बढ़ते बढ़ते इंक्रीज होते होते अगर रेड कलर नीडल तक पहुंच जाएगा, वो एक्चुअली अलार्म जनरेट करेगा कि transformer में ओवर हीटिंग हो जाए। तभी हमको क्या करना है, जो transformer का लोड होता है उसको डिक्रीज करना पड़ेगा, उसके साथ साथ जो transformer का ऑयल होता है उसको चेक करना पड़ेगा। तो हमको क्या करना है उस जगह पे Overheatingprotection देने के लिए एक तो हमारा लोड को कम करना पड़ेगा, दूसरा हमारा जो ऑयल होता है उसका क्वालिटी चेक करना चाहिए, वो एक्चुअली गुड क्वालिटी में होना चाहिए। कभी-कभी हमारा अगर ख़राब ऑयल रहेगा तभी भी transformer ओवर हीटिंग होगा। आशा है कि छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।